हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Nirog Today में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, आज हम बात करेंगे इस औषधि पौधे के बारे में जिसे थूहर कहते हैं। यह थूहर असली में थूहर की प्रजाति है। कुछ लोग सेहुड़ को भी थूहर मानते हैं, लेकिन इसकी वो अलग प्रजाति है। असली में थूहर की प्रजाति यही है। तो प्लीज़ वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो स्किप मत कीजिएगा। अगर वीडियो स्किप करेंगे तो आपको जो जानकारी है, इसके जो औषधि गुण है, बहुत चमत्कारी और बहुत ही उपयोगी वीडियो आज की होने वाली है। तो इस वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी इसके औषधि गुणों के बारे में आपको जान पाएंगे। इसके बहुत से सारे औषधि गुण हैं। एक बहुत ही उपयोगी औषधि प्लांट के बारे में जैसा कि आप देख रहे हैं, यह औषधि पौधा ये कटीला ज़रूर है, लेकिन इसके इतने सारे औषधि लाभ गुण हैं जो आपको पता नहीं होंगे। इसे कांटेदार पौधा मत मानिए, इसके इतने सारे औषधि गुण हैं जो आप सोच नहीं सकते। यह औषधि पौधा जो आपको दिखाई दे रहा है, इसके तनों पत्तों पर कांटे दिखाई दे रहे हैं। यह कटीला पौधा जरूर है, लेकिन इसके इतने बहुत सारे औषधि गुण हैं। इसकी पत्तियां थोड़ा छोटी जरूर होती हैं, लेकिन बहुत काम की होती हैं। यह पौधा जिसकी लंबाई चार से पाँच मीटर तक लगभग होती है, जैसा कि आप देख रहे हैं, इस पौधे को बाड़ के रूप में लगाया जाता है। इसके घर के बाहर बेड़ों के रूप में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जानवरों के सुरक्षा के लिए इसे खेतों के मेड़ पर भी लगाया जाता है अपनी फसल के बचाव के लिए। यह थूहर के जो प्लांट, यह थूहर का ये पौधा है। इससे पहले थूहर का यह पौधे में तीन धारियां आपको दिखाई दे रही निकली हुई। इसके तनों तथा पत्तियों को तोड़ने पर दूध निकलता है। इनकी शाखाओं को तोड़ने पर इनके अंदर शाखाएं क्या होती हैं, पोली होती हैं, जो आसानी से टूट जाती हैं। इनको अगर तोड़कर कहीं दूसरी जगह अगर लगाया जाए तो बरसात में भी ये लग जाती हैं। यह शुष्क प्रदेश का पौधा है जो आसानी से हर जगह लग जाता है। यह गर्मी में भी हरा रहता है, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है। इसमें एंटी फंगल एवं एंटी माइक्रोबियल गुण पाए जाते हैं, जो त्वचा संबंधी बीमारियों में लड़ने में सहायक होते हैं। जितनी भी त्वचा संबंधी बीमारियां हैं उन सब में यह बहुत ही उपयोगी औषधि प्रयोग है। जितने भी त्वचा संबंधी रोग हैं उन सब में यह बहुत ही लाभदायक होता है। यह पौधा कई बीमारियों में जैसे कि त्वचा रोग, कान रोग, दस्त रोग, जलोदर, बवासीर आदि में यह बहुत ही उपयोगी औषधि है। यह thuhar ka plant, यह थूहर का प्लांट अपने अंदर बहुत ही सारे औषधि गुण समाये हुए बैठा है जो आपको नहीं पता है। तो चलिए आज इसके जो औषधि गुण हैं उसके बारे में हम इस वीडियो में आपको बताते हैं। इसे टूट जाएगा। इसके तने और पत्ते का हम रस निकाल कर अगर तले में तेल में अगर उसको हम उसको पकाकर उसका अगर तेल सही से इस्तेमाल करें निकाल कर, तो इसके जितने भी त्वचा संबंधी समस्याएं हैं उन सब में इसका बहुत ही उपयोग होता है। तो चलिए हम आज इसके जो औषधि गुण हैं उसके बारे में हम आपको बताते हैं। कान रोग में जितनी भी समस्याएं हैं, अगर कान से आपका कान सुनाई नहीं दे, कान से आप बह रहा है, आपका कान बह रहा है, उसमें से पस निकल रहा है, जितने भी समस्याएं इस थूहर के पुराने पत्ते, जो पत्ते पीले हो गए हैं, उन पत्तों को हम क्या करेंगे, थोड़ा सा आग में गर्म करके उन पत्तों का रस निकाल लेंगे और उसे अगर कान में डालते हैं दो से चार बूंद, तो कान में जितने भी समस्याएं हैं, कान की आपको जो इतनी दवाई कर कर के आप थक गए हैं, इसका आप दो तीन दिन इसके अगर प्रयोग कर लेते हैं, अगर एक दो दिन में अगर एक दो बार डालते हैं, तो जितनी भी कान की समस्याएं हैं उन सबसे आपको ज़िंदगी भर के लिए छुटकारा मिल जाएगा। इसका एक बहुत ही उपयोगी औषधि प्रयोग है इसका थूहर का कान रोग में। चर्म रोग में जितनी भी समस्याएं हैं, चर्म इसके पत्तों को और तनों का जो रस निकलता है उसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा सावधानी से इनका रस निकालेंगे, क्योंकि इसमें कटीला प्लांट है और तोड़ते वक्त आपको कांटा भी लग जाता है। किसी सावधानी डंडे या किसी से ऐसी चीज़ से हम इसको तोड़ के निकालेंगे रस, जिससे आपको कांटे न लग पाएँ। इस पौधे का हम रस निकाल कर तेल में थोड़ा हम पका कर, अगर जैसे कि इसके दो से चार बूंद इसका हम रस निकालेंगे और उसमें एक दो चम्मच तेल डालकर अगर पका कर उस चर्म रोग जगह वाली पर लगाते हैं, इतनी समस्याएं हैं आपका ज़िंदगी भर के लिए आपके चर्म रोग से छुटकारा मिल जाएगा। इसका बहुत ही उपयोगी औषधि प्रयोग है इसका। अगर फोड़े निकल आए हैं उन सब में भी इसके तने का दूध निकाल कर त्वचा में जहाँ फोड़े निकल आए हैं उस जगह पर अगर लगाते हैं, फोड़े पक कर बह जाएंगे और अगर नहीं पके हुए हैं तो वो सूख जाएंगे। तो आपको जितने भी फोड़े फुंसी की समस्या है उन सब में भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। अगर सूजन है कहीं से भी शरीर में दर्द हो रहा है, उसमें भी इसके थूहर के पत्ते को गर्म करके और थूहर का दूध अगर निकाल कर अगर सूजन वाले स्थान पर लगाते हैं तो सूजन यह मिनटों में उतर जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके शरीर में दर्द हो रहा था या नहीं। अगर कोई भी मरीज जैसे बेहोश हो गया है और वह उठ नहीं पा रहा है, बेहोशी की अवस्था में अचेत है, उस समस्या में भी यदि थूहर का जो होता है दूध है एक चम्मच और शहद में मिलाकर अगर बेहोश व्यक्ति की जीभ पर अगर टपका दें, डाल दें, तो ऐसा करने से जो बेहोश व्यक्ति है वह अचेत अवस्था से सचेत हो जाएगा और वह उसकी जो वह बेहोशी थी वह गायब हो जाएगी और उठकर वह बढ़ जाएगा। तो इसका यह बहुत ही उपयोगी औषधि प्रयोग है इस प्लांट थूहर का।
बवासीर में, जैसे कि बवासीर में क्या होता है कि कईयों में क्या होता है मस्से निकल आते हैं और बहुत दर्द होता है। इस समस्या से आप जूझ रहे हैं तो इस इस थूहर के जो प्लांट हैं क्या करेंगे कि उस मस्से वाली जगह पर जहाँ गुदा मार्ग से मस्से लटक रहे हैं, उस थूहर का दूध जो होता है उसे निकाल कर कार्टन में लेकर अगर उस मस्से वाली जगह पर लगाते हैं तो मस्से जो होते हैं वो झड़ कर सूख कर गिर जाते हैं। आपको बवासीर में उसमें लाभ प्राप्त होगा। त्वचा रोग में जितने भी समस्याएं त्वचा में, जैसे कील मुहासे, जितने भी समस्याएं फोड़े फुंसी निकल रहे हैं, उस समय भी इसके तनों का और पत्तों का रस निकाल कर लगभग सौ एम एल इसमें आप पच्चीस एम एल सरसों का तेल मिलाकर पकाएंगे। या पकते पकते तेल शेष रह जाए तो उसको छान कर हम रख लेंगे और रोज़ त्वचा पर लगाते हैं। जितनी भी त्वचा संबंधी बीमारियां हैं उस सब में यह बहुत ही चमत्कार इसका औषधि प्रयोग है स्किन रोग के लिए। जैसे कि सोराइसिस में क्या होता है, सोराइसिस में बहुत से ज़्यादा आपके चकत्ते हो जाते हैं, दाने ज़्यादा पूरे शरीर में त्वचा में निकल आते हैं और कितनी भयानक हम इसमें दवाएं कराते हैं, दवा कराते कराते हैरान हो जाते हैं, फिर भी यह मर्ज खत्म नहीं होता। कितनी भी दवाएं खा ले लेकिन यह ज़िंदगी भर इसके लिए जाता नहीं। इस समस्या से आप परेशान होते हैं, कई से महिलाओं भी इससे परेशान हैं और अपनी खूबसूरती छुपाने के लिए वस्त्रों को पूरे शरीर से ढके रहती हैं और पुरुष भी कई समस्याओं से बचने के लिए शरीर पर पूरे वस्त्र पहनने लगते हैं। इस समस्या से आप छुटकारा पाइए और अपनी आज़ादी को ज़िंदगी में खुश खुल कर जिए। इसमें सोराइसिस में इसके पत्ते के दूध को सरसों के तेल में पकाकर उसका अगर हम पकाकर अगर तेल से बच जाए उसको अगर लगाते हैं सोराइसिस में जितनी भी समस्याएं हैं तो या संबंधी उस समय आपको लाभ प्राप्त होगा। तो इसका यह बहुत ही उपयोगी औषधि प्रयोग है सोराइसिस में। तो यह थूहर का प्लांट बहुत ही उपयोगी औषधि प्लांट है, इसे आप अपने लाइफ में ज़रूर इस्तेमाल कीजिए और जितने भी त्वचा संबंधी बीमारियां हैं उन सब से आपको यह ज़िंदगी भर की छुटकारा मिल जाएगा। तो यह कटीला प्लांट ज़रूर है, लेकिन इसे हम अपने जीवन में अगर इस्तेमाल करते हैं, अपने जितने भी बीमारियां हैं त्वचा की, स्किन की, उन सब में आपको ज़िंदगी भर के लिए मुक्ति मिल जाएगी और आपको इस सबसे छुटकारा मिल जाएगा। इसे हम बाढ़ के रूप में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसको अगर लगाया जाए, इसको अगर थोड़ा सा इसको जैसे कि इसका तने को तोड़ के कहीं भी लगा दें तो यह अपने आप लग जाएगा और यह पशु जानवरों से भी आपकी सुरक्षा करेगा अगर आप इसको मेड़ों पर भी लगा देते हैं, खेतों में भी। तो यह बहुत ही उपयोगी औषधि प्रयोग है। तो वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही वीडियो मैं आपको डालूँ आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और हमारे चैनल को लाइक कीजिए। चलिए मिलते हैं एक और ही उपयोगी औषधि पौधे के रूप में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।